अगर आपको बहुत ज़ोरों से भूख लगी हो या फिर अगर टिफ़िन वगैरह में कुछ देना है और ज़्यादा टाइम नहीं है बनाने के लिए तो ऐसे में बनाइए सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाला paneer burger. Burger बंस नहीं मिल रहे तो कोई बात नहीं, इसकी जगह आप चाहे तो ब्रेड पे लगा के भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है 50 ग्राम पनीर, जिसे मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। उसके ऊपर मैं छिड़क दूंगी लगभग एक टेबलस्पून के जितना तंदूरी मसाला। अगर आपके पास तंदूरी मसाला नहीं है तो उसकी जगह आप चाहे तो पेरी पेरी मसाला यूज़ कीजिए या फिर गरम मसाला भी डाल सकते हैं। अब ऊपर से छिड़क देंगे थोड़ा सा नमक, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स और इन सारे मसालों को अच्छे से कोट कर लीजिए पनीर के ऊपर। मैंने यहाँ पे पनीर के छोटे-छोटे क्यूब्स यूज़ किए हैं। इसकी जगह आप चाहे तो एक बड़ा पीस भी यूज़ कर सकते हैं, पतला वाला। यहाँ पे मैंने तवा गरम कर लिया है और उस पे डाल देंगे एक बड़ा चम्मच जितना बटर। फ्लेम यहाँ पे लो टू मीडियम रखिएगा गैस का। और जो पनीर हमने कोट किए थे ना मसालों के साथ, उसे ऐड कर लेंगे बटर में। मीडियम फ्लेम पर पलटते हुए इस तरीके से हम पनीर को पका लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें यहाँ पे नहीं पकाना है पनीर को, वरना पनीर के जो पीसेस हैं ना वो हार्ड हो जाएंगे। मैंने यहाँ पे लगभग एक मिनट के लिए पकाया है पनीर के पीसेस को और उसके बाद थोड़ा सा फ्रेशनेस और टेस्ट में ऐड करने के लिए मैं हरा धनिया डाल दूँगी। मिक्स कर लीजिए और इसे साइड में निकाल कर रख लीजिए एक प्लेट में। अब मैं बर्गर का बन ले लूँगी। आप चाहे तो एक होल बन ले सकते हैं, लेकिन जो कटा हुआ बनाता है ना, मैंने वो वाला लिया है। वही तवा यूज़ करेंगे जिसमें हमने पनीर को फ्राई किया था। उसमें थोड़ा सा और बटर डालेंगे और हमारे बर्गर बंस को सेक लेंगे। ये थोड़ा गर्म है, इसलिए मैं यहाँ पे स्पैचुला का यूज़ करूँगी इसे पलटने के लिए। तो बर्गर का बेस ले लीजिए, उसके ऊपर मैं एक स्पेशल सॉस लगाने वाली हूँ। इसे बनाने के लिए मैंने डाला है एक चम्मच मेयोनीज़, एक चम्मच टोमेटो केचप, थोड़ा सा ऑरिगेनो, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करके अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे बन के ऊपर। अगर आपके पास घर में पहले से ही तंदूरी मेयो या बर्गर मेयो वगैरह है तो वो यूज़ कर लीजिए, या फिर आप चाहे तो इसकी जगह चटनी भी लगा सकते हैं। अब हमने जो पनीर फ्राई करके रखा था ना, वो रख देंगे अच्छे से इसके ऊपर। ऊपर से मैं थोड़े सैलड्स रख दूंगी, जैसे कि कुकुम्बर स्लाइस किया हुआ और टमाटर। आप चाहे तो कैप्सिकम, ऑनियन वो भी रख सकते हैं इसमें। और फाइनली दूसरे बन के साथ इसे कवर कर दीजिए। आपका झटपट पाँच मिनट में बनने वाला बर्गर बनकर तैयार हो जाएगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और Tastyvegrecipe को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching, bye.